आगे चलते हैं स्टूडेंट्स, कंपैरिजन करते हैं एसिडिटी का Alcohols की, फिनोल्स की और एसिड्स की, यानी कि आपके पास जो कार्बोक्सिलिक एसिड है उनकी। सबसे पहले स्टूडेंट्स कंपैरिजन जब भी हम करने लगते हैं एसिडिटी का, तो हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले पी के ए वैल्यूज़ को कंपेयर कर लेते हैं। स्टूडेंट्स अगर मैं बात करूं पी के ए वैल्यूज़ की, तो याद रखिएगा आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड्स के लिए पी के ए वैल्यू होती है 5। फिनोल्स की जब मैं बात करती हूँ स्टूडेंट्स, फिनोल्स के लिए आपके पास ये वैल्यू होती है तकरीबन 10, एंड Alcohols की जब मैं बात करती हूँ तो ये वैल्यू 16 से 19 तक जाती है। तो स्टूडेंट्स सबसे कम ये वैल्यू कार्बोक्सिलिक एसिड्स के लिए, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड सबसे ज़्यादा एसिडिक हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स आपके पास फिनोल्स हो गए, उसके बाद स्टूडेंट्स आपके पास Alcohols हो गए according to their P K A values. P K A values के लिए स्टूडेंट्स मैं दोबारा वही लाइन रिपीट करती हूँ, यानी कि जिसकी पी के ए वैल्यू जिस कंपाउंड की जितनी कम होगी वो उतना ज़्यादा एसिडिक होगा। अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि आपकी जो एसिडिक स्ट्रेंथ है वो किस फैक्टर पे सबसे ज़्यादा डिपेंड कर रही होती है। स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड की, वो स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेट बेस पे डिपेंड कर रही होती है। जितनी ज़्यादा कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होती है उतनी ही ज़्यादा एसिडिटी होती है किसी भी कंपाउंड की। तो अब हम देखेंगे, कंपेयर करेंगे कि कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी किसकी कितनी ज़्यादा है, और उस को देखते हुए हम जस्टिफाई करेंगे कि एसिडिटी के लिए जो पी के ए वैल्यूज़ हैं वो जस्टिफिएबल हैं या नहीं। तो स्टूडेंट्स फॉर Alcohol से हम बात करते हैं कि इन वाटर अल्कोक्साइड आयन जनरेट होता है। इसी तरह स्टूडेंट्स फिनोल्स की केस में, फिनोल्स की केस में जो आयन जनरेट होता है उसे हम कहते हैं phenoxide ion, O negative H positive. Carboxylic acid की बात करें, R C double bond O O H, तो ये स्टूडेंट्स आपके पास देता है R C double bond O O negative plus H positive, यानी कि अल्कोक्साइड आयन दिया, फेनॉक्साइड आयन दिया एंड कार्बोक्सिलेट आयन दिया। सबसे पहले स्टूडेंट्स मैंने अल्कोक्साइड आयन के बारे में डिस्कस करते हुए स्टूडेंट्स आपको बताया था कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अल्कोक्साइड आयन पे लोकलाइज्ड होती है, क्योंकि हमें पता है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी का जो सेंटर है वो ऑक्सीजन है, उसने सारी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ अट्रैक्टेड रखनी है, तो उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा। क्योंकि उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा तो मैं ये कह सकती हूँ कि electron density in the form of alkoxide ions localised होगी। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे मैं लोकलाइज्ड की एक ऑपोजिट टर्म यूज़ करूँगी जिसे हम कहते हैं डीलोकलाइज्ड। स्टूडेंट्स ऑर्गेनिक compounds के अंदर या और भी किसी compounds के अंदर जितनी ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डीलोकलाइज्ड होती है वो उतना ज़्यादा स्टेबल होता है, यानी कि वो उतनी ज़्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा होता है। अब इसको मैं प्रूव करूंगी जब मैं डिस्कस करूंगी आपके पास the structure of carboxylate ion. अब स्टूडेंट्स आपके पास एक कार्बोक्सिलेट आयन है, ये कार्बन दो ऑक्सीजन के साथ एसोसिएटेड है with single bond with O negative and double bond with that of oxygen. अब स्टूडेंट्स ये जो नेगेटिव चार्ज है ये इस ऑक्सीजन पे लोकलाइज्ड नहीं रहता, ये क्या करता है, ये सोल्यूशन के अंदर इनवर्ड मूव करता है और ये क्या करता है, ये वाला बॉन्ड ब्रेक करवा देता है। एज अ रिजल्ट अब यहाँ पे डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ पे क्या होगा, ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा तो इस ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। यानी कि ये इन दोनों फॉर्म्स में एग्जिस्ट कर रहा होता है, यानी कि इसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रेजोनेट करती रहती है। इसके लिए मैं ये टर्म यूज़ कर सकती हूँ। स्टूडेंट्स ये तो हो गया, हमने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाया हमने for delocalised electron density on carboxylate ion. अभी हम स्टूडेंट्स जब हम फिनोल को डिस्कस करेंगे, फेनॉक्साइड आयंस की स्टेबिलिटी को हम डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम एंड पे कंपेयर करेंगे कि किसका कॉन्जुगेट बेस कितना ज़्यादा स्टेबल है। तो ये हो गया स्टूडेंट्स आपके पास कार्बोक्सिलेट आयंस और उसके दो रेजोनेंस स्ट्रक्चर। अब हम रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स डिस्कस करते हैं फिनोल के। स्टूडेंट्स याद रखिएगा, क्योंकि पूरे रिंग की फॉर्म में आपके पास फिनोल प्रेजेंट है, तो इस ऑक्सीजन के ऊपर स्टूडेंट्स जब नेगेटिव चार्ज आता है in the form of phenoxide ion, तो ये जो इलेक्ट्रॉन पेयर्स हैं ये क्या करते हैं, ये पूरे रिंग के साथ इंटरैक्ट कर रहे होते हैं। वो कैसे करते हैं, उस पूरे प्रोसेस को हम रेजोनेंस बोलते हैं। एज अ रिजल्ट हमारे पास कुछ रेजोनेंस स्ट्रक्चर आते हैं। दूसरी टर्म्स में स्टूडेंट्स मैं ये भी कह सकती हूँ कि आपके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डीलोकलाइज्ड हो जाती है इन सोल्यूशन फॉर्म। अब स्टूडेंट्स होता ही है कि आपके पास इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी स्टूडेंट्स अब क्या करती है, इनवर्ड मूव करती है, इनवर्ड मूव करती है। एज अ रिजल्ट यहाँ डबल बॉन्ड बन जाएगा और यहाँ पे स्टूडेंट्स वैलेंसी मेंटेन करने के लिए ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, यानी कि नेगेटिव चार्ज आपका डीलोकलाइज होके इस ऑर्थो पोजीशन पे आ जाएगा, यानी कि यहाँ पे। अब ये वाला बॉन्ड स्टूडेंट्स इनवर्ड मूव करेगा तो यहाँ पे वैलेंसी मेंटेन करने के लिए, चार्ज मेंटेन करने के लिए ये बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। ये बॉन्ड जब ब्रेक हो जाएगा इसका मतलब ये है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी आपके पास पैरा पोजीशन पे शिफ्ट हो गई, पैरा पोजीशन पे शिफ्ट हो गई। अब ये वाला, ये वाली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी स्टूडेंट दोबारा रेजोनेट करेगी, रेजोनेट करेगी और ये वाला बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को मेंटेन करने के लिए, चार्ज को मेंटेन करने के लिए। यानी कि स्टूडेंट्स मैं ये कह सकती हूँ कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इस ऑर्थो पोजीशन से रेजोनेट होती हुई इस ऑर्थो पोजीशन पे आ गई। अब यहाँ पे आ गई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। अब दोबारा आपका चार्ज स्टूडेंट्स इनवर्ड मूव करेगा, ये बॉन्ड यहाँ से ब्रेक होगा, एज अ रिजल्ट स्टूडेंट्स आपके पास दोबारा से कंपाउंड आपका न्यूट्रल हो जाएगा। यानी कि स्टूडेंट्स आपके पास फाइव रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स बने फेनॉक्साइड आयन के। याद रखिएगा स्टूडेंट्स, यानी कि मैं ये कह सकती हूँ कि सोल्यूशन के अंदर फेनॉक्साइड आयन अपनी किसी भी फॉर्म में हो सकता है, यानी कि चार्ज डेंसिटी उसके ऊपर रेजोनेट करेगी, डीलोकलाइज्ड रहेगी। अब स्टूडेंट्स अगर मैं बाय प्रिंसिपल देखूं तो जिसके जितने ज़्यादा रेजोनेंस स्ट्रक्चर हैं, यानी कि जितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डीलोकलाइज्ड है, उसकी कॉन्जुगेट बेस को उतना ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए। कॉन्जुगेट बेस जब ज़्यादा स्टेबल होगी तो आपका कंपाउंड उतना ज़्यादा एसिडिक होगा। लेकिन स्टूडेंट्स फिनोल की केस में एसिडिटी कम होती है as compare to that of carboxylate ion. और वो क्यों कम होती है? वो इसलिए कम होती है कि students electron density electrophilic carbon पे रेजोनेट कर रही होती है, यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन एटम्स की उतनी ज़्यादा नहीं होती जितनी आपके पास इस ऑक्सीजन की केस में होती है in case of carboxylate ion, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स आपके पास कार्बोक्सिलेट आयन ज़्यादा अच्छी कॉन्जुगेट बेसिस हैं, ज़्यादा स्टेबल कॉन्जुगेट बेसिस हैं as compare to that of phenoxide ions, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन पे जो रेजोनेट करती है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है as compare to that of oxygen. इसी वजह से स्टूडेंट्स कार्बोक्सिलिक एसिड ज़्यादा एसिडिक है as compare to that of phenols. तो ये तो हो गया स्टूडेंट्स आपके पास Comparison of Acidity. अब स्टूडेंट्स हम देखते हैं कि किस किस्म के सब्सटीट्यूएंट्स एसिडिटी ऑफ फिनोल्स को कैसे अफेक्ट करते हैं। अब स्टूडेंट्स आपके पास एक तो हो गया फिनोल। अब मैं एक स्ट्रक्चर ऐसा ड्रॉ करती हूँ जो कि फिनोल से ज़्यादा एसिडिक है और एक ऐसा स्ट्रक्चर ड्रॉ करती हूँ जो कि फिनोल से कम बेसिक है। दोनों में क्या डिफरेंसेस होंगे उनको हम बारी-बारी डिस्कस कर लेंगे। स्टूडेंट्स आपके पास जब नाइट्रो ग्रुप एसोसिएटेड होता है फिनोल के साथ तो वो ज़्यादा एसिडिक होता है एज़ कंपेयर टू दैट जब आपके पास मिथाइल ग्रुप एसोसिएटेड होता है फिनोल के साथ। वो क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स आपके पास जो नाइट्रो ग्रुप होता है वो एसिडिटी को इन्हेंस कर रहा होता है फिनोल की। वो कैसे? चार्ज डेंसिटी अपनी तरफ खींच लेता है। चार्ज डेंसिटी जब अपनी तरफ खींच लेता है एज अ रिजल्ट होता ये है कि आपके पास सोल्यूशन के अंदर इस कंपाउंड के अंदर ज़्यादा टेंडेंसी होती है कि ये प्रोटॉन लूज़ करे। और स्टूडेंट्स याद रखिएगा कि जिस कंपाउंड की जितनी ज़्यादा टेंडेंसी होती है कि वो प्रोटॉन लूज़ कर सके वो उतना ज़्यादा एसिडिक होता है, यानी कि आपके पास ज़्यादा एसिडिक होगा। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स इसकी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग कैपेसिटी ज़्यादा है, यानी कि nitro group electron withdrawing group है। याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि जब भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप आपकी फिनोल रिंग्स के साथ अटैच्ड होते हैं तो वो उनकी एसिडिटी को इन्हेंस कर देते हैं। इसी तरह स्टूडेंट्स एक हो गए इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी अपनी तरफ खींचते हैं, जिसकी वजह से प्रोटॉन का निकलना आसान हो जाता है। एक वो ग्रुप्स होते हैं आपके पास जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी रिंग को दे देते हैं, एज अ रिजल्ट प्रोटॉन का निकलना सोल्यूशन के अंदर कंपाउंड से मुश्किल हो जाता है, जिसकी वजह से उनकी acidity as compare to that of phenol कम हो जाती है। यानी कि आपके पास जो मिथाइल ग्रुप है ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी दे देगा, जिसकी वजह से इसकी एसिडिटी कम हो जाएगी as compare to that of phenol. तो ये तो हो गया स्टूडेंट्स हमारे पास effect of substituents on acidity of phenols.